नमस्का दूस्तो स्वागत है आपका हमारे चैनल पीछे ग्रोजी में आज के अपने इस वीडियो में हम एक मैत का पिसन डिसकस करेंगे जिस पिसन की हम बात करेंगे उसको पहले देख लेते हैं तो पिसन हमारा क्या है पिसन है कि साधारा ब्याज की किस दर से कोई धन आठ बरसों में पांच गुना हो जाएगा ठीक है तो इस पिष्ण को हम दौनों विधियों से देखेंगे पहले लोंग विधी से देखेंगे और फिर एक सोट विधी हम आपको बताएंगे जिससे आप सवाल देखकर ही हल कर देंगे तो पहले हम जो बेस मेथड है उसको लगाते ह है उसने कहा साधान व्याज की किस दर से यानि की दर हमें पता नहीं है यह हमें पता चल गया है फिर कहा कोई धन आठ बरसों में पांच गुना हो जाएगा तो टाइम दिया है आठ बरस ठीक है पी को हम मूलधन को पी ही मान लेते हैं और जो यह हो जाएगा वह कितना हो जाएगा मूलधन का पांच गुना हो जाएगा यानि पांच ही पी हो जाएगा तो इससे अगर सिंपल इंटेस्ट निकाले तो पी मूलधन है और पांच पी हमारा क्या है एमाउंट है तो मैंसे मूल्धन माइनस कर देंगे तो 4P यानि मूल्धन का 4 गुना हमें क्या मिलेगा simple interest मिलेगा ठीक है यह सब बेलू हमको मिल जाने के बाद हम rate का formula लगाते हैं क्योंकि rate का formula हमारे पास है SI गुड़ा 100 भागे P multiply T ठीक है तो हमने rate का formula लगा दिया अब जो जो value हमारे पास है वो value हमें हाँ पर रख देंगे तो R बराबर SI SI की value है 4P गुड़ा 100 भागे P की value तो P ही है time की value है 8 वर्स ठीक है P से P को काट दो 4 से 4 दूना 8 काट दो 2 से काटेंगे तो 50 दूनी 100 तो R की value निकल के कितनी आई R की value निकल के आई 50 50 ठीक है तो आपने एक तो इस method से लगा लिया अब हम एक आपको short method भी बताते हैं short method जब कभी आपको R निकालना हो तो कैसे निकालेंगे उपर लेके लेंगे गुणा माइनस एक यानि जितने भी गुणा को इरासिय हुई है यानि 5 गुणा होती तो उसमें से 1 को माइनस कर देंगे भागे टाइम कर देंगे गुणा 100 कर देंगे ठीक है एफ फॉर्मूला आप सीख लीजिए आपकी दोनों बेलो निकालाएगी ताइम निकालना हो तो ताइम को इदर रख देंगे रेट को नीचे ले आईए तो ताइम बराबर गुणा माइनस एक बटे रेट गुडे 100 हो जाएगा अगर आपको rate नेकालना हो तो गुणा माइनस एक भागे टी गुडे 100 कर देगे कैसे निकलेगा कितने गुणा हुई थी 5 गुणा पान्च गुणा में से 1 को माइनस कर देगे कितना हो जाएगा चार टाइम कितना था आठ बस भागे सो चार से काटेंगे चार दूनी आठ दो से काटेंगे पचास दूनी सो तो आर बराबर पचास यहां पड़ा जाएगा ठीके तो आप इस फॉर्मूले को सीख लीजिए आर बराबर गुना माइनस एक बटे टी गुड़ा सो यहां टाइम पूछा जाए तो टाइम बराबर गुना माइनस एक बटे आर गुड़े सो दोनों ही बेलो इससे आप निकाल सकते हैं तो यह अपनी सौर्द मेठ़ है यह अपनी लोंग मेठ़ड है दोनों मेठ़ड आपने देख ली है जो आपको अच्छी लगे वह है उससे आप सवाल को सॉल्ब करके आंसर ले ले लिए और ऐसे ही नौलेज बढ़ाने बाले वीडियो देखने के लिए जुड़े रहिए आपके अपने चनल पीके गुरू जी के साथ नमस्कार